पेयजल की व्यवस्था पूरी तरह से फेल है। संविधान से हट के शासन नहीं चलेगी और 27 तारीख को हम लोग जिला पर महाधरना का कार्यक्रम करने जा रहे हैं।
नमस्कार, मैं पूजा चौबे, आप देख रहे हैं ek news24. आज भाजपा के सहयोग कार्यालय में नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा ने nal jal yojana को लेकर nitish kumar को जमकर सुनाए खरी खोटी। क्या कुछ बोल रहे हैं, वीडियो में सुनिए।
27 मई को मुंगेर लोकसभा के अंतर्गत ही लखीसराय जिला, जहां से मैं विधायक हूं, और भ्रमण के दरमियान लोगों ने कई गांव के अंदर पीने के पानी का हाहाकार मचा हुआ है। पेयजल की व्यवस्था पूरी तरह से फेल है। भारत सरकार की योजनाओं को कन्वर्ट करके इन्होंने नल का जल की व्यवस्था का शुरू किया था, सात निश्चय में योजना को बदले थे। पूरी तरह से भ्रष्टाचार का भेंट चढ़ा है। और 27 तारीख को हम लोग जिला पर महाधरना का कार्यक्रम करने जा रहे हैं और वहीं पर सारे लोगों से आवेदन भी लेने जा रहे हैं कि मुख्यमंत्री जी जो घोषणा कर रहे हैं कि नल का जल, घर घर नल का जल, तो मुख्यमंत्री जी देश देशाटन छोड़िए। बिहार की जनता जिस जनादेश के कारण आप चोर दरवाजे से लोगों को बैठा करके शासन चला रहे हैं, त्राहिमाम कर रहा है पानी के लिए और नल का जल मिल नहीं रहा है। आपने वार्ड के सदस्य, पंचायत के वार्ड के सदस्य के माध्यम से भ्रष्टाचारियों के जिम्मे लूटने की व्यवस्था बनाए थे और वार्ड सदस्यों को आपने फंसाया था। पंचायत के मुखिया के ऊपर आपने कार्रवाई की है और अब जब पोल खुल रहा है तो उसके हाथ से ये योजना को छीन लिए और अब पीएचडी के हाथ में दे रहे हैं। सिर्फ बरगलाने का खेल हो रहा है, न मरम्मती हो रहा है, न सुधार का हो रहा है। सात निश्चय पार्ट टू एक आईवास है, कहीं मरम्मती का काम नहीं चल रहा है। और मरम्मती का काम अगर जो होता तो आपने पंचायत के प्रतिनिधियों को इससे वंचित क्यों रखा? स्थानीय स्तर पर सांसद विधायक बहुत हर दिन जाके नहीं देख पाएंगे, लेकिन पंचायत के प्रतिनिधि हमारे वार्ड के सदस्य इसका मॉनिटरिंग करते हैं।
आपके पदाधिकारी भ्रष्टाचार के आकंठ तक डूबा हुआ है, योजना पूरी तरह से फेल है और इस भ्रष्टाचार के विरोध में हम लोग जन आंदोलन पूरे बिहार के अंदर शुरू करेंगे। आपके भ्रष्टाचार का एक एक पोल हर दिन हम लोग खोलेंगे कि किस तरह से हर योजनाओं में लूट हो रही है। जब से महागठबंधन की सरकार बनी, विकास रुक गई है। सिर्फ कमीशन खोरी, तस, वसूली, तहसीलदारी और पदाधिकारियों के ऊपर प्रेशर, अच्छे पदाधिकारियों को डिमोरलाइज करना, फील्ड के अंदर वैसे लोगों को जो हस्तिनापुर के गुलाम बने उनका पोस्टिंग अब आ, आ रहा है जून का महीना। देखिए ये ट्रांसफर पोस्टिंग का उद्योग चरम पर शुरू होगा, उसका भी पोल हम लोग खोलेंगे। माहौल तैयार हो रहा है। मुख्यमंत्री अपने उप मुख्यमंत्री और आधा दर्जन मंत्री अपने विभाग को छोड़ चुके हैं। भगवान के भरोसे देशाटन कर रहे हैं, घूम रहे हैं। बिहार के अंदर पूरी तरह से अराजकता का माहौल बना हुआ है। इसके विरोध में हम लोग हर जिले के अंदर अपना धर महाधरना का कार्यक्रम करेंगे।
तो आपने सुना नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा को क्या कुछ बोल रहे थे। उनका साफ शब्दों में कहना है कि nal jal yojana को कन्वर्ट किया जा रहा है, केंद्र सरकार की योजना थी, जिस तरह से लोगों को पानी की किल्लत को झेलना पड़ रहा है, इसलिए nitish kumar को सामने आकर जवाब देना पड़ेगा, नहीं तो हम धरना देंगे। तो फिलहाल बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए ek news 24। चैनल को सब्सक्राइब करें, Facebook पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।
बिहार सरकार इसकी उच्च स्तरीय जांच कराए पारदर्शिता के साथ, और नियम की अवहेलना हुआ है तो कार्रवाई हो। जांच कराने के बजाय, कार्रवाई करने के बजाय हमारे सांसद महोदय अपने पार्टी के जिलाध्यक्ष से नोटिस भेजवाते हैं। तो ये मामला को सड़क से सदन तक मैं उठाऊंगा और इसकी जांच होनी चाहिए। और अगर जो इसकी अवहेलना हुई है तो क्या कार्रवाई हुआ, इसके लिए कौन जिम्मेदार है, उस पर एक्शन होनी चाहिए। बिहार भी संविधान के अंतर्गत ये शासन चलेगी, संविधान से हट के शासन नहीं चलेगी। और बिहार के अंदर जो ये अघोषित आपातकाल बनाए हुए हैं। कुछ नेता मिलकर लगता है कि जो वो बोलेंगे वही शासन में चलेगा, वही प्रशासन सुनेगा। ये वातावरण को बदलना है और इस माहौल को बदलने के लिए ही हमने तो इशारे में कहा था, लेकिन इन लोगों की बेचैनी और जिस तरह से बयानबाजी आया तो दाल में जरूर कुछ काला है और गड़बड़ी भयानक हुई है, इसलिए इसकी जांच जरूरी है।